Welcome to struggle classes, जहां हम बात करेंगे 9 दिसंबर 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs की। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो निश्चित ही आपके एग्जाम से Current Affairs के एक भी क्वेश्चन छूटने वाले नहीं है। बस आप डेली मॉर्निंग में वीडियो देखने की हैबिट बना लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में एडीबी ने किस राज्य को बिजली वितरण को उन्नत करने के लिए 190 मिलियन डॉलर का ऋण मंजूरी दी है? तो अभी एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ने कर्नाटक को बिजली वितरण को उन्नत करने के लिए 190 मिलियन डॉलर का ऋण मंजूरी दी है। इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन सही है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में बिजली वितरण को उन्नत करने के लिए एडीबी ने 190 मिलियन डॉलर का ऋण मंजूरी दी है। एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसका मुख्यालय मनीला फिलीपींस में। अब एडीबी ने कर्नाटक के बेंगलुरु में बिजली वितरण को उन्नत करने के लिए 190 मिलियन डॉलर का ऋण मंजूरी दी है। तो ए मैप में कर्नाटक, कर्नाटक का गठन 1 नवंबर 1956 को हुआ था। राजधानी बेंगलुरु है। मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा और राज्यपाल वजुभाई वाला हैं। सीटों की बात करें तो लोकसभा में 28 सीट, राज्यसभा में 12 सीट, विधानसभा में 225 सीट और विधान परिषद में 75 सीटें। गोवा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और अरब सागर की सीमा कर्नाटक की सीमा से मिलती है। यहाँ का इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है अंसी नेशनल पार्क, इसकी स्थापना उन्नीस सौ सतासी को हुई थी और बांदीपुर नेशनल पार्क, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर को हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने आगरा मेट्रो रेल परियोजना का उद्घाटन किया है? तो अभी भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आगरा मेट्रो रेल परियोजना का उद्घाटन किया है। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आगरा मेट्रो रेल परियोजना का उद्घाटन किया। यह योजना ताजमहल, आगरा किला, सिकंदरा जैसे प्रमुख पर्यटक आकर्षण को रेलवे स्टेशनों और बस स्टैंडों से जोड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश वर्ष 2021 के एशिया कप की मेजबानी करेगा? तो अभी श्रीलंका वर्ष 2021 के एशिया कप की मेजबानी करेगा। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। 2020 में एशिया कप होने वाला था और 2020 के एशिया कप की मेजबानी पाकिस्तान करने वाला था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इसे जून 2021 तक स्थगित कर दिया गया और अब वर्ष 2021 के एशिया कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। अब 2021 के एशिया कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा तो ए मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे और यहाँ की पूर्व राजधानी थी कोलंबो और यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी कोलंबो है। मुद्रा श्रीलंकाई रुपया, प्रधानमंत्री महिंद्रा राजपक्षे और राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने आई मोबाइल पे नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? तो अभी आईसीआईसीआई बैंक ने आई मोबाइल पे नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब आईसीआईसीआई बैंक ने आई मोबाइल पे नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च क्यों किया है? तो आईसीआईसीआई बैंक ने पेमेंट सुविधाओं का विस्तार करने के लिए आई मोबाइल पे नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। आईसीआईसीआई बैंक यानी कि Industrial Credit and Investment Corporation of India, इसका मुख्यालय मुंबई में। इसके मैनेजिंग डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर यानी कि MD and CEO Sandeep Bakshi हैं और इसका टैगलाइन है हम हैं ना ख्याल आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रवि पटवर्धन का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो रवि पटवर्धन का निधन हुआ है, ये मराठी अभिनेता थे। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। या यहाँ इमेज में रवि पटवर्धन जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे साल 2020 का राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार दिया गया है? तो अभी आईसीएआर को साल 2020 का राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार दिया गया है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आईसीएआर यानी कि Indian Council of Agriculture Research, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। तब राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार देता कौन है और आईसीएआर को दिया क्यों गया है? तो यह पुरस्कार प्रतिवर्ष एफएओ यानी कि खाद्य और कृषि संगठन देता है। अब आईसीएआर को दिया क्यों गया है? तो आईसीएआर को 2019 में विश्व मृदा दिवस समारोह में स्वस्थ मृदा के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए दिया गया है। एफएओ की स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई थी। मुख्यालय रोम यानी कि इटली में है। विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मधुकर गंगाधर का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो मधुकर गंगाधर का निधन हुआ है, ये हिंदी लेखक थे। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। या यह इमेज में ऑल इंडिया रेडियो के लेखक मधुकर गंगाधर जिनका हाल ही में निधन हो गया। इनकी दो प्रसिद्ध रचनाएं हैं, मोतियों के हाथ और हिरन की आंखें। तो आप इनकी दोनों प्रसिद्ध रचनाएं याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश चंद्रमा पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश बन गया है? तो अभी चाइना चंद्रमा पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश बन गया है। इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, चाइना दूसरा देश बना है तो पहला देश कौन है? अमेरिका पहला देश है। अभी हाल ही में चीन ने चांग ई फाइव नामक एक मिशन लॉन्च किया था और उस मिशन के दौरान यह उपलब्धि हासिल की है। यह मिशन चंद्रमा से मिट्टी चट्टान के नमूने इकट्ठे करने के लिए भेजा गया था। अगर यह मिशन सफलतापूर्वक नमूने इकट्ठे कर लेता है तो चाइना दुनिया का तीसरा चंद्रमा से नमूने इकट्ठे करने वाला देश बन जाएगा। इसके पहले अमेरिका और सोवियत संघ चंद्रमा से नमूने इकट्ठे कर चुके हैं। अब चाइना चंद्रमा पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश बन गया है तो ए मैप में चाइना। चाइना की राजधानी बीजिंग है, मुद्रा रेनमिनबी और यहाँ के राष्ट्रपति शी जिनपिंग हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन के बटन पर प्रेस जरूर कर दीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।